कि दोत Certainly में सटार्ट करेंगे रूजबे चैसमी से रूजबी चैसमी के बारे में आपको मैंने दोस्तों पहले भी बताया था अपने इंस्टाग्राम पेज पे तो अभी खिलाडी है वो FC Goa से लिंक्ट है और लगबग जो डील है दोस्तों बहुत ही यहां पर क्लोज लेवल पर है कि दन हो सकता है FC Goa के साथ यह जो खिलाडी है दोस्तों वो इरान की नैशनल फुटबाल टीम के लिए कहलता है और साथ में एक सेंटर डिफेंडर है जिसकी जरूरतियां पर FC Goa को थी जब से यहां पर मुर्तजा फॉल यहां पर मुंबै सिटी FC में गया है तो यह जो खिलाडी है इसका यहां पर फाइदा यह है कि एक्सपिरियंस्ट है वर्ल्ड कप में खेलने का और साथ महीं यहां पर बहुत ही अच्छे लेवल पर यह खिलाडी खेल चुका है तो लेकिन दोस्तों जैसे कि रूजबेच एसमी इरान की खिलाडी है और इनका जो कनेक्शन दोस्तों बताया जा रहा है एक कतार क्लब से और एक यहां पर साओधी अरेबिया क्लब से तो अब उनको यहां पर डिसाइड करना परेगा कि वो कहां जाना चाता है पहले बात तो प्राइस तो बहुत ही बड़ा आपर मैटर करेगा कि कौन सी क्लब यहां पर उनको कितना सालेडी द और सेम पोजीशन के लिए यहां पे उनका नाम है सीको फ्लोर्स जो कि यहां पे सुवांसी सिटी एफ सी के पुराने खिलाडी रहा जो कि यहां लगभग पचास से ज्यादा मैचस खेले उन्होंने सुवांसी सिटी एफ सी के लिए और लगभग दो या तीन गोल्स किये हैं इनोंने तो यह जो खिलाडी है दोस्तों वह भी लिंक पताया रहा है एफ सी गोवा से यहां पे हाली में सबसे लेटेस्ट यही अभी अपडेट्स चल रहा है ट्रांसफर रीमर्स जो भी आते हैं उसमें सीको फ्लोर्स जो अभी टॉप पे हैं और यहां पे उनका लिंक प फाइलिक प्लेयर यहां पे आता है एफ सी को अके लिए यहां पे दोनों में से कोई खिलाडी नहीं आता है कोई नया ही नाम यहां पे निकल के आता है और एक सर्प्राइजिंग एलिमेंट यह अगर कुछ पहले न्यूज आएगा तो मैं आपको बता दूँगा तो सब्सक KBFC से वो अभी free agent है यानि कि उनका किसी भी club से कोई भी नाता नहीं है और उनको यहां पे बताया गया है KBFC को कि यह जो खिलाडी है वो आना चाहता है और इंट्रेस्टेड है KBFC में आने के लिए लेकिन यहां पर कुछ यहां पर बहुत ही concrete decision इस पर नहीं आया या कोई concrete news नहीं आया है तो जब भी आएगा तो मैं आपको बता दूँगा और हम बढ़ते हैं यहां पर अपने दूसरे news के तरफ दोसों हमारा अगला news है वो बहुत ही ज्यादा है यहां पर shocking news है वो है related Koro से Koro जो कि यहां पर golden boot पर जाता भी रह चुके हैं एक season और यह जो के लिए खेल चुके हैं यह खिलाडी और बहुत ही ज्यादा experience player है और FC Goa को इन्होंने बहुत ज्यादा फायदा दिया है लेकिन अब यह बोर्ड है कि मेरे को जो salary मिल रही FC Goa के तरफ से जो की salary offer की गई है वो worth नहीं है मेरे लिए इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं यहां पर Clubs को देख सकते हैं जहां पर उनको अची salary मिलेगी और अच्छा है यहां पर खेलने का experience मिलेगा तो यहां पर सारी बात है यहां पर आने में पता चल जाए क्योंकि यहां पर FC Goa जो है AFC Champions League खेलने जा रहा है तो यहां पर तैय करना पड़ेगा FC Goa को जल्दी से जल्दी कि या वो कोरो कर रखना चाहते हैं और रखना चाहते हैं तो उनके यहां पर salary थोड़ी बढ़ानी पड़ेगी और उनके साथ जो भी यहां पर दिखकते हैं उनको शॉर्ट आउट करना पड़ेगा जल्दी से जल्दी हम बात करे दोस्तों हमारे JJ के बारे में मीज़ोई सुन ऐदरबाद FC के अगर हम बात करेंगे तो उन्होंने एक forward को यहां पर sign कर लिया जिसके बारे में आपको वीडियो में आगे बताऊंगा तो वहां पे कम chances है उनका और Marcelino को उन्होंने डिपार्ट कर दिया था तो उसके बाद एक forward को उन्होंने sign किया है तो उसके चलते हैं प अगर्पड़ी सिंग संदू की दोस्तों गुर्पड़ी सिंग संदू के यहां पे आएसल के बाद नहीं देखा गया इंडिया में और ऑभी वह कहा है वह मैं आपको भी बता देता हूं तो गुर्पड़ी संद्ग अभी है ऑस्ट्रेलिया में और एरिक पार्तालू जो कि Sydney यानि कि Australia में है तो इसलिए अभी वह वहाँ पर हैं और काफी training कर रहे हैं चाहे तो आप उनके Instagram पेज को यहाँ पर जाकर follow कर सकते हैं तो वहाँ आपको सब कुछ जानकाड़ी उनके बारे मिल जाएगी बहुत ही अची से training कर रहे हैं तो उसमें कोई भी दिकत नहीं है और जैसे ही यहाँ पर Indian football team यहाँ पर वापस आती है action में यहाँ बंगलोडू FC आती है वापस action में तो वह आपको खिलते दिखेंगे उसका बात कर लेते हैं दोस्तों हम रॉय कृष्णा के बारे में रॉय कृष्णा का यहाँ पर contract जो है वह extend कर दिया गया है 80K के लिए 2021 सीज यह वगरा का यहाँ पर कोई concrete news नहीं आया था या उनको कुछ पता नहीं चला था और यह options तरास रहे था कि यह बाहर जा सकते हैं लेकिन अब यह बिल्कुल तया चुका है कि यह जो खिलाडी है वह रहेगा 80K MB के साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रह तरहा है कि यह जो खिलाड़ी है दोस्तों वह लिंक्ट है औरी साथ में ही जैसा कि मैं आपको पहले पता यह कि यह जे बिल्कुल को सभbn करती है एक सिंगल मेंम करता है जब भी पता चले आप एप सबसे करें साथ के अगर इंस्टागां पे वारा किया क्यूंकि Rabb परूइब आहdoesा हूं कि सबसे पहले क्युक्तित डालता हूं कुकि वह सबसे फासटेस्ट तरीका है आप डालनें का तो अभी तक फॉलो नहीं किया प्लीज करओ इंस्टाग्रम पेसपोंक्तित के पीज को लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है और साथ में ही मैं आपको बता दूँ आप लोग के लिए बहुत ही एक अच्छी न्यूज है कि मैंने अपना यानि कि स्पोक कामबैट का जितना भी हमारे जितना भी बड़ा कॉम्मिनिटी है उसके लिए एक ओफिशल वेबसाइट लाँच किया है जहां पर मैं डेली ब्लॉक्स डालूँगा और आज भी मैंने डाला है तो वो आप जाके चेक कर सकते हो और दोस्तों मैं आप लोग सभी लोग से मदद मांगना चाहता हूँ ब Option है, अभी तक तो नहीं मांगा कभी भी लेकिन इस पर मांगने को मदबूर हूँ क्योंकि यहले maior नहीं आतों और इसलिए मैं आप लोग से मांगने केलिए मदभूर हूँ कि यहां पर जो हमने website खुला है दोस्तों वह blogger.com से है वह free domain है तो उसके यहां पर ज्यादा reach नहीं हो पाएंगे इसलिए मैं आप सभी लोग से गुजारिस करता हूं कि अगर आप समार्थ हो दोस्तों अगर आप कुछ contribute कर सकते हो जितना भी आप contribute कर सकते हो 10, 30, 40, 50 जितना भी कर सकते हो वह आप मुझे करो यहां पर गूगल पे नंबर जो है वह मैंने अपना दे दिया है description में वहां से आप जाके मुझे पे कर सकते हो क्योंकि वहां पर कुछ चार्ज लगते हैं लगबग 2500 रुपे तीन या चार महीने के तो दोस्तों अगर आप चाहते हो कि यहा अगर नहीं दे सकते हो तो कोई बात नहीं जो दे सकते हैं लोग 10-20-30 चाले ज्यादा मैं आप आपसे डिमांड नहीं करता हूं जितना भी आप देना चाहते हो तो आप दे सकते हो तो चलिए अब हम आते हैं अपने अगले नियूस पर दो यहां पर जैसा कि मैंने आपको में खेल चुका है मलेशियन प्रो लीग में खेल चुका है और बहुत ही अच्छा खिलाडी है तो यहां पर हैदरादबाद FC जो कि इनका प्रेशन रहा था वो पिछला साल उतना बड़ियां नहीं रहा था तो जो यहल चैनिस हो सकता है कि एक चेंज लास्ट पाएं यहां पर इस टीम में तो आने वाले दिनों में हमें देखने को मिलेगा और अब हम बात कर लेते हैं दुरासा इंटरनाशनल फुटबॉल अपटेट्स के बारे में तो लिवरपूल लेटेस्ट यानि की नुएस्ट चैंपियन है इंग्लिस प्रीमेर लीग की यहां पर उनका जो हैं तीस साल बाद इंग्लिस प्रीमेर लीग के चैंपियन सोगराक्चुलेशन्स यहां पर सपोर कोमाट के दब से यहां पर लिवरपूल को चैंपियност बनने के लिए हम बात करें थोड़ा सा दोस्तों सेरिये के बारे में सेरिये में यहां पर लेटिस जो मैच हुआ उसमें जुएंटस ने यहां पर जीत दर्ज की है जिसमें रोनालडो ने यहां पर दो असिस्ट और एक गोल किये है 3-0 से हराया है उन्होंने अपने विवक्षी टीम को और एक और हम ट्रांसफर अपडेट के बारे में बात करें दोस्तों जो सबसे यहां पर लेटिस्ट ट्रांसफर व्यूमर आ रहा है वो है जैसा कि आप जामते हैं कि यह रियाल के लिए खेलते हैं और यह जो खिलाड़ी दोस्तों वह लिंक्ट बताया जा रहा है अटलेटिको मड्रीड से तो आने वला दिनों में हमें पता चलेगा कि यह खिलाड़ी कहां जाता है इसका मार्केट वैल्यू तो बहुत ही हाई है जो कि मैंने यहां पर नीचे लिस्ट क करने जा रहा हूँ और संडे को एक special वीडियो आइगी हर वी तो एक वीक में चार वीडियो आएंगी तीन न्यूस की वीडियो और एक जो होई है दोस्तों वह संडे को हैईगी special वीडियो होगी कोई किसी एक खासट टॉपिक पे आप मुझे उसका suggestion दे सकते हो झाल झाल